कुछ दिन पहले सल्मान कान और लॉरेंस बिश्णोई विवाद में सल्मान की एक्स गल्फरेंड सूमी अली ने एंट्री मारी सोचल मीडिया पर पोस्ट लिखा बगाता लॉरेंस बिश्णोई से वीडियो कॉल के जरी बास्चित करने की गुजारिश की मगर अब सल्मान की एक्स सूमी अली के तेवर बतल है सूमी अली अब लॉरेंसे से जेल में मिलने का एलान कर रही है बेखाओ अफ अंदाज में सल्मान को माफी ना मांगने के सला दे रही है और यह सब कुछ सलमान की एकस करफेंट सोंगे अलिय ने जी मिलिया पो दिये इंटर्विय में का आप देखे ज़रा इंटर्विय में क्या का 90 की दशक्की वो अदाकारा जिसके सलमान से करीबी रिश्टे थे जिसे सलमान हद से ज्यादा चाहते थे और वो अदाकारा भी सल्मान पर जान लुटाती थी दश्कों बाद वो अदाकारा सल्मान की एक्स गल्टरिंड सुर्खियों में है ये सुमी अली है जो फिलाल अमेरिका में रहती है मगर बीते कुछ तिनों से सूमी अली ने सलमान खान की जिनदगी में फिर से एंट्री मारी है भजह है सलमान पर मंढरा रहा जान का खत्रा दरसल बाबा सिदीकी की हत्या के बाद लॉरेंस गैंग ने सलमान को मारने की धम की दी बस फिर क्या सल्मान के एक्स गल्फरिंड सुमी अली ने पहले तो लॉरेंस बिश्टोई को ओपन मेसेज लिखा कुक्यात गैंक्स्टर से वीडियो कॉल के जर्गे बात करने की गुजारिश की है मगर पहली बार सुमी अली कैमरे के सामने आई और जी मीडिया से बात करते हुए इस बात का एलान किया कि वो लॉरेंस से वीडियो कॉल पर नहीं बलकि आमने सामने बात करेंगी मैं जूम कॉल पर लॉरेंस बिश्टोई से कभी बात नहीं करूंगी क्योंकि मुझे कोई पचास हजार जो है इंस्टोग्राम पर मेसेज़ आएं कि मैं लॉरेंस बिश्टोई हूँ और मैं आपसे बात करना चाहता हूँ मैं गुजरात जाओंगी जेल जाओंगी सेक्यूरिटी के साथ और मैं सही तरीके से प्रेस मीडिया के साथ जाके लॉरेंस बिश्टोई से उनका इंटिव्यू करूंगी फिर उनका साइकलोजिकल इनालिसिस करूंगी एक दौर में सुमी अली साई की तरह सलमान के साथ रहती थी एक दशक तक दोलों एक दूसरे से जुड़े थे बस इसी के चलते सुमी अली ने दावा किया कि भले ही शिकार के वक्त वो सलमान के साथ नहीं थी लेकिन शिकार के बाद सलमान की पहली प्रतिक्रिया क्या थी वो सिर्फ उनहीं को पता है सल्मान को हंटिंग का शौक है दुन्या में करोरो लोगों को हंटिंग का शौक है मुझे हंटिंग का शौक नहीं है उस समय जब हम साथ साथ हैं कि शूटिंग हुई थी 1998 में मैं हंटिंग के लिए उस आउट्डोर शूट पे नहीं गई थी उस समय जब वो हंटिंग से बापिस आये थे तो उन्होंने मुझे ये बताया था कि उनको ये नहीं नौलेज थी, ये इल्म नहीं था, ये मालूम नहीं था, ये पता नहीं था कि जो डियर का जो ब्लैक बग डियर है वो विश्णोई ट्राइब कोई होती है, उनका वो सुमी अली का दावा है कि भले ही लोग सल्मान पर माफी मांगने का दबाव बना रहे हैं, खुद लॉरेंस पिश्टोई सल्मान को माफी मांगने की चिताव नी दे रहे हैं, मगर सल्मान वही करेंगे जो उनका मन चाहेगा, वो किसी के दबाव में कोई कदम नहीं उठाए जी मीडिया से बात्चीत के दौरान सूमी अली ने बेहत बेबाकी से एक एक बात रखी उनकी बातों में ना तो लॉरेंस का डव दिखा और ना ही चेहरे पर किसी तरह की चिंता सूमी ने साफ किया कि वो डौन लॉरेंस बिश्टोई से आमने सामने बैठ कर बात करेंगी चाहे इसके लिए उन्हें साबर मती जेल तक ही क्यों न जाना पड़े बिश्टोई की बायरिंग में कुछ प्राब्लम है उसका बच्पन में उसको मारा गया है उसको साथ साल की उमर से जब ब्लाइग बाक को मारा गया था उसको ब्रेन वाश किया गया है कि सल्मान ने मारा था सल्मान को तुम्हें बढ़ा हो के बदला लेना है क्या क्या बोला गया है मुझे डीटेल चाहिए क्योंकि मैं साइकॉलिजिस्स की हैसियत से ये मेरा काम है गौर करने वाली बात ये है कि बाबा सिद्धी की हत्या और लॉरेंस की धंकी के बाद जहां सल्मान खान के करीबी सहमे हुए है वहीं सल्मान के एक्स गल्फरेंड सुमी अली बेख़फ होकर लॉरेंस से सामना करने को तयार है जिस लॉरेंस बिश्टोई से इस वक्त पूरा बॉलिवुड सेहमा हुआ है क्या उससे सुमी अली को रत्ती भर भी डर नहीं सल्मान और काले हेरन के शिकार की दास्तान करीब तीन दशक पुरानी है इन तीन दशकों में सल्मान कई बार इस केस में चेल गए कोट कचेहरी के चक्कर भी काटे और अब तो उनसे इस बाबले में एक खास मंदिर जाकर माफी मांगने की बात भी कही जा रही है हाला कि सुत्रों के मताबक सल्मान के पिता और खुद सल्मान किसी से भी इस बाबलत माफी मांगने को तयार नहीं है मगर जी मीडिया से बात करते हुए सोमी अली ने साफ किया कि वो राजिस्तान के उस मंदिर में जाकर पूजा करने को तयार है और तो और बिश्टोई समाज को समझाने और मनाने का काम भी करेंगी मैं राजिस्तान ौ मेरी दुनिया में सब से फ़ेवरेट सबसे पसंदीता जगा ए मैं उँनके बंदे में पुजा करूंगी उनके भगवान की और मैं जितनी मेरी हैसितや जो मैं जितना भी मैं दे सकती हैं डोनेशन जो मेरी हैसित इह से मेर === कोई अमीर हूरत नहीं दरसल राजस्तान में फिल्म की शूटिंग के दौरान सल्मान खान पर काले हिरन के शिकार का आरोप लगा था और विश्टोई समाज में काले हिरन यानी चिंकारा की पूजा की जाती है बस तभी से लॉरेंस मिश्टोई बॉलिवूट के दबंग सल्मान खान की जान का दुश्मन बना हुआ है ऐसे में अब सोमी अली अपने एक्स बॉइफरेंड सल्मान खान और लॉरेंस गैंग के बीच दीवार बनकर खड़ी हो गई है दोनों की सुला की कोशश में जुटी हैं ताकि टाइगर की जान पर मंडराता खत्रा टल जाए और सल्मान इन फैमिली के साथ साथ पूरी फिल्म इंडस्ट्री राहत की सांस ले सके